Welcome to Wings ek Udaan. मेरा नाम है तनजोत सिंह। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ VLW exam को लेके कुछ इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस। मोर ओवर जो आपकी टेस्ट सीरीज चल रही थी उसमें जो क्वेश्चंस आए हैं जे एंड के या किसी मिसलेनियस टॉपिक्स के, वो भी आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ये कि मैं आज आपको सिखाऊंगा कि एक आंसर को या एक क्वेश्चन को कैसे अप्रोच किया जाता है। इवन if आपके पास उसके उसके रिगार्डिंग छोटी या कम इंफॉर्मेशन हो, आप उस इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करके, कैसे चीजों को एलिमिनेट करके सक्सेसिव आंसर तक आप पहुंच सकते हो। सो, बिना टाइम वेस्ट किए हुए आइए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज या आज का लेक्चर, जिसका पहला क्वेश्चन है आपके सामने। Dash is based on the classical music of Kashmir brought from Persia, prominent instrument uses santoor. So मैं क्या करूंगा, मैं ट्राई करूंगा हर क्वेश्चन में आपको डीप में लेके जाऊं, अच्छे से एक्सप्लेन करूं और फिर आपको मैं एक एनालाइजेशन दूं कि कैसे आप पेपर में ये डिसाइड कर सकते हो कि इनमें से कौन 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 से आपको क्लोज आंसर्स लगते हैं और कैसे ये क्वेश्चन या ये आंसर्स इसके डिराइव हो सकते हैं। So first question that is dash is based on classical music of Kashmir brought from Persia. इसका आंसर है हाफिज नगमा। इसका आंसर है हाफिज नगमा। अब क्लासिकल म्यूजिक ऑफ कश्मीर की अगर बात करें तो ये म्यूजिक चलता है हमारा सूफियाना कलाम में। इसका दूसरा नाम ऐसा मान लो कि सूफियाना कलाम है। अगर इसी कल्चर को, इसी म्यूजिक फॉर्म को मैं डांस में कन्वर्ट करूं या डांस की फॉर्म में देखना चाहूं तो उसका नाम है हफीजा। उसका नाम बन जाता है हफीजा। अब आगे लिखा हुआ है it is bought from Persia. ये जो लाइन है इस क्वेश्चन की ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से सीखने के लिए आपको बहुत कुछ मिल सकता है। सन 15 सेंचुरी एडी में, मान लो ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है, इराक, ईरान और ये पूरा मान लो पर्शियन एम्पायर है। फिफ्टींथ सेंचुरी में पर्शियन इन्वेडन इन्वेजन हुई थी इंडिया में, जे एंड के के पार्ट में। इसका मतलब फिफ्टीन सेंचुरी में जब यहाँ का राजा, सिंध का राजा था जो, उस पर पर्शिया के राजे ने अटैक किया था, तो उसकी वजह से यहाँ के लोग यहाँ डराइव हो गए थे, that is in Jammu and Kashmir. इस रीजन की वजह से इस एरिया का कल्चर, that is जिसे हम इस्लामिक कल्चर या मुस्लिम कल्चर के, के नाम से बोल सकते हैं, वो सारा का सारा कहाँ आ गया, जम्मू एंड कश्मीर में। अब फिफ्टीन सेंचुरी में ये कल्चर जम्मू कश्मीर में जो आया वो आज तक प्रोमिनेंटली यहाँ पे है। तभी हमें खत्म बंद, कंडकारी या फिर सूफियाना कलाम, हाफिज नगमा या फिर तुर्क ईरानियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जैसी चीजें देखने को मिलती हैं हमारे अपने कल्चर में, जम्मू कश्मीर के कल्चर में, प्रोमिनेंटली कश्मीर के कल्चर में, क्योंकि ये सब चीजें पर्शिया से उठ के जम्मू कश्मीर में शिफ्ट हुई थी फिफ्टीन सेंचुरी एडी में। तो आपको यहाँ से ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि ये जो पर्शियन कल्चर है ये जम्मू कश्मीर में आया कब और आया कहाँ से? आंसर वुड बी पर्शिया और Iran, that is Iranian culture and prominently in fifteen century. अब यहाँ पे एक खास बात इस क्वेश्चन की ये है कि इस हाफिज नगमा में जो प्रोमिनेंट इंस्ट्रूमेंट बज रहा है उसका नाम संतूर है। अब ये खास बात इसलिए है क्योंकि संतूर प्रोमिनेंटली ना तो ग्वातरी में बजता है, ना तो सुरमा में बजता है, ना ही बेंथे में बजता है। तो इनकेस अगर आपको पेपर में इनकी थोड़ी भी नॉलेज है तो मेरा लास्ट और राइट ऑप्शन भी यहाँ पे हाफिज नगमा ही बन जाता है। ये जो संतूर है ये हंड्रेड स्ट्रिंग, हंड्रेड स्ट्रिंग्स इंस्ट्रूमेंट है। आपके लिए ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि बताओ हंड्रेड स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट कौन सा है, सो आंसर वुड बी संतूर। वैसे ही जो गवातरी है, अगर मैं गवातरी आपके साथ बोलूं तो गवातरी क्या है? गवातरी में यूनिक टाइप का डांस किया जाता है with different different melodies, unique dance with different melodies. तो इसमें संतूर का तो कोई नाम लिया नहीं, और गवातरी जो है ये यहां से डिराइव नहीं हुआ, पर्शिया से डिराइव नहीं हुआ, तो मैं गवातरी को कैंसिल कर सकता हूं, काट सकता हूं। वैसे सुरमा क्या है? सुरमा एक डोगरी डांस है, डोगरी कल्चर है, जहां पे जब नई शादी होती है मियाँ बीवी की, या फिर उस टाइम पे होती थी मियाँ बीवी की शादी, जो, अ, मियाँ होते थे वो ज्यादातर आर्मी में चले जाते थे, तो उनको मिलने की आस में, री, रीयूनियन की यर्न में, जो गुस्से में, एंग्विश में डांस किया जाता था या गाना गाया जाता था, उसको हम सुरमा कहते हैं। और बेंथे जो है ये गुजर बकरवाल लोगों का डांस फॉर्म है। तो अगर आपको थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन इनकी भी होती तब भी आप अप्रोच कर लेते कि हाफिज नगमा ही वो ऑप्शन मेरा बन सकता है जहां पे प्रोमिनेंटली संतूर और प्रोमिनेंटली पर्शिया का जिक्र किया हुआ है। सो, इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करने से या इस तरह से अप्रोच लड़ाने से आप कोई भी क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आइए चलते हैं मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे साथ आपके सामने, hazel, silver fir, hazel, silver fir, oak, maple, chestnut, ये जितने भी मैंने आपको पेड़ बताए हैं ये इनमें से कौन सी वेजिटेशन को बिलोंग करते हैं। अब मान लो मुझे ये आंसर नहीं पता, पर मुझे एटलीस्ट थोड़ी इंफॉर्मेशन है कि ये ऑप्शंस हैं क्या चीज। आइए उनको डिस्कस करते हैं। ये जो चार ऑप्शंस हैं, मान लो ये मेरा अर्थ है और मान लो ये सूरज है, सूरज की रोशनी मेरे अर्थ पे पड़ती है, तो ये वाला एरिया, इक्वेटर के पास वाला एरिया सबसे गर्म एरिया, इक्वेटर से थोड़ा सा दूर जो एरिया होगा ऊपर वाला थोड़ा गर्म होगा, ये जो मैं रेड में बना रहा हूं, और इससे भी अगर मैं एक थोड़ा ऊपर बना दूं तो ये उससे और थोड़ा कम गर्म या फिर मान लो ठंडा होगा। और यहाँ तो बर्फ पड़ी है, सबको पता है। ये छोटा सा कॉन्सेप्ट क्या है, ये कॉन्सेप्ट है कि मान लो मेरे सामने कोई हीटर है, अगर मैं हीटर के पास जाता हूँ मुझे ज्यादा सेक मिलता है हीटर का, मैं थोड़ा सा दूर जाता हूँ मुझे कम सेक मिलता है, मैं थोड़ा और दूर जाता हूँ मुझे कम सेक मिलता है। मतलब उसके जितने मैं पास रहूंगा हीटर के उतना ज्यादा उसका सेक या फिर उसकी गर्मी मुझे फील होगी। इसका मतलब सूरज की गर्मी सबसे ज्यादा मेरे इस एरिया में फील हो रही है। इसी एरिया को मैंने नाम दिया ट्रॉपिकल। और दुनिया के जितने भी पेड़ इस एरिया में लगे होंगे उनको मैं बोल दूंगा ट्रॉपिकल ट्रीज। सिमिलरली सूरज की रोशनी ऊपर थोड़ा कम जा रही है as compare to tropical region, तो मैंने इसको नाम दे दिया सब ट्रॉपिकल रीजन। मतलब ये गर्म तो है पर ट्रॉपिकल के मुकाबले थोड़ा कम गर्म है। वैसे ही उसके ऊपर जो रीजन है उसको हमने नाम दिया है टेम्परेट। ये है हमारे ऐसे इलाके जो थोड़े ठंडे हैं या ठंडे हैं बहुत ज्यादा एज कंपेयर टू ट्रॉपिकल, उसको हमने नाम दिया टेम्परेट। और ऊपर हमारे पोल्स पाए जाते हैं। अब इसका मतलब पूरे अर्थ में, पूरी दुनिया में जो इस रीजन के पेड़ हैं वो ऑलमोस्ट सेम इंसोलेशन ले रहे हैं सन की, सेम इंसोलेशन भी ले रहे हैं सन की, और सेम क्वांटिटी ऑफ हीट भी मिल रही है उनको। इसका मतलब इनका जो नेचर होगा, मान लो अगर मैं सब ट्रॉपिकल को हाईलाइट करूं तो इन इस एरिया में दुनिया में जितने भी पेड़ पाए जाएंगे इस एरिया में, that is जिसको मैंने सब ट्रॉपिकल एरिया बोला, वो क्या होगा, सेम, ऑलमोस्ट सेम। तो ये है मेरे options, sub tropical forest, temperate forest, xerophytic region and alpine forest. Sub tropic forest का मतलब अब वो हुआ कि इस सब ट्रॉपिकल रीजन में जितने भी दुनिया के पेड़ पाए जाते हैं वो कौन से बन गए, सब ट्रॉपिकल पेड़। उसके बाद अगर मैं जम्मू कश्मीर को जूम करूं तो वो भी कुछ इसी एरिया में पाया जाता है वर्ल्ड मैप पे या फिर अर्थ में। तो इसका मतलब हमारा जो जम्मू कश्मीर है उसमें सब ट्रॉपिकल प्लस टेम्परेट दोनों तरह के पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि बताओ hazel, silver fir, oak, maple, chestnut particularly इन सब में से किसको बिलोंग करते हैं। मान लो मुझे भी इसका आंसर नहीं पता, पर मुझे इनकी मीनिंग पता है जो मुझे ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन वन, हम अल्पाइन फॉरेस्ट पकड़ लेते हैं। अल्पाइन फॉरेस्ट का मतलब मान लो यहाँ पे बहुत घने जंगल हैं, पेड़ पौधे हैं यहाँ पे, और मान लो ऊपर बर्फ पड़ी है, ये पूरा बर्फ वाला रीजन है। तो एक बीच में जो रीजन होता है that is जहां पे घने पेड़ होते हैं और जहां बर्फ पड़ी होती है, that is up to 3600 से 4000 मीटर हाइट की मैं बात कर रहा हूं। इस हाइट पे आपको ऐसा सिनेरियो पाया जाता है कि कहीं पे बहुत डेंस जंगल पाया जाता है, फिर उसके काफी ऊपर बर्फ पड़ी मिलती है आपको, स्नो बेल्ट मिलती है, यहाँ पे ट्री बेल्ट मिलती है, बीच में कुछ खुले मैदान मिलते हैं जिसमें बहुत ठंडी हवा चलती है। इन खुले मैदानों को अल्पाइन फॉरेस्ट कहा जाता है, या फिर देसी लैंग्वेज में जम्मू कश्मीर में इनको हम मार्ग बोलते हैं। मार्ग्स, मार्ग जो नाम है ये नाम गुजर बकरवाल्स के द्वारा दिया गया था, उनकी कॉमन लैंग्वेज में वो उसको मार्ग के नाम से पुकारते हैं, इसलिए ज्योग्राफर्स ने भी इसका नाम मार्ग एक्सेप्ट किया हुआ है। तो ये जो मार्ग्स हैं इनमें पेड़ों की तादाद बहुत कम है। ये कुछ खुले मैदान होते हैं जहाँ पे ठंडी हवाएं चलती हैं और दुनिया की मान लो सारी रोमांटिक मूवीज यहीं पे शूट होती हैं। तो आपको तो ये अंदाजा हो गया कि अल्पाइन फॉरेस्ट का मतलब अल्पाइन पाथ या फिर ये मार्ग्स जहां पे पेड़ नहीं पाए जाते, जहां पे बर्फ ज्यादा नहीं पाई जाती, ये इन दोनों के बीच में पाया जाता है। तो जब ज्यादा क्वांटिटी के पेड़ यहाँ पाए ही नहीं जाते, ये तो खुले मैदान होते हैं ठंडी हवाओं वाले, तो मैं इसको एलिमिनेट कर सकता हूं अपने क्वेश्चन से, क्योंकि मुझे तो कुछ पेड़ों के नाम पूछे हैं। तो मुझे अगर आंसर नहीं पता था कोई बात नहीं, मैंने एक ऑप्शन तो एलिमिनेट कर दिया। अब अगर मैं आपको जीरोफाइटिक वेजिटेशन बताऊं, ये वेजिटेशन वैसे लद्दाख में पाई जाती है। जीरोफाइटिक का मतलब जहां पे पानी बहुत कम मिलता है, तो इसका मतलब यहाँ पे वही पेड़ पौधे या कम पेड़ पौधे पाए जाते होंगे, क्योंकि पेड़ पौधों को जीने के लिए पानी की सख्त जरूरत है। सो एगेवस या फिर कैक्टस जो बड़े कम पानी में भी सर्वाइव कर लेते हैं वो इन रीजन्स में पाए जाते हैं। देयरफॉर ये भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। अब मेरे पास दो ऑप्शंस ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुके हैं। रही बात इन दो ऑप्शंस की, that is sub tropical forest या टेम्परेट फॉरेस्ट। तो सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के जो पेड़ हैं उनकी विशेषता या उनकी करेक्टरिस्टिक ये है कि वो डेसिडियस होते हैं। वो डेसिडियस होते हैं। डेसिडियस का मतलब जो अपने पत्ते झाड़ देते हैं, जिनके पत्ते, जिन पेड़ों के पत्ते नीचे गिर जाते हैं, जैसे चिनार। चिनार एक डेसिडियस पेड़ है, डेसिडियस बूटा है, जो पतझड़ का मौसम आने पे आपके पत्ते शेड कर देता है और नीचे जब भी आप चिनार को इमेजिन करोगे आपको उसके पत्ते नीचे गिरे हुए मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर आप देखोगे भी तो आपको चिनार के पत्ते नीचे गिरे हुए मिल जाएंगे। इसका मतलब अपने पत्ते झाड़ देता है। मतलब चिनार एक ऐसा पेड़ है जो सब ट्रॉपिकल बेल्ट का पेड़ है, क्योंकि सब ट्रॉपिकल बेल्ट ऐसी होती है जिसमें पूरी दुनिया में डेसिडियस पेड़ पाए जाते हैं। अब सब ट्रॉपिकल से थोड़ा सा ऊपर चलें, जैसे hazel, silver fir, oak, maple, chestnut, ये सब चीजें फिर अल्टीमेटली किसको बिलोंग करेंगी? टेम्परेट फॉरेस्ट को, ठंडे इलाके में। वैसे भी मैपल, चेस्टनट, हेजल आपने सुना ही है, ये सुना ही होगा कि ये ठंडे इलाके के पेड़ या ठंडे इलाके के नट्स यहाँ से मिलते हैं, वो ठंडे इलाके में ज्यादा पाए जाते हैं। तो इसलिए एक अंदाजे से भी अगर मैं ये क्वेश्चन करता तो मैं अपना आंसर टेम्परेट फॉरेस्ट टिक करता कि that is hazel, silver fir, oak, maple या चेस्टनट टेम्परेट फॉरेस्ट को बिलोंग करते हैं। आइए चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। ये क्वेश्चन जम्मू कश्मीर की रिवर्स में से पूछा गया क्वेश्चन है। रोमशी और दूध गंगा, ये पूछना चाहते हैं कि रोमशी और दूध गंगा कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, या क्या वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, क्या वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। देखो चेनाब, इंडस, झेलम और रावी आपको अच्छे से स्टडी करनी ही पड़ेगी, क्योंकि उनकी ट्रिब्यूटरीज या ये रिवर्स जो हैं ये प्रोमिनेंट रिवर्स हैं जम्मू कश्मीर की, जो हमारी जम्मू कश्मीर की बेल्ट में पाई जाती हैं। और हमारा जम्मू कश्मीर रिवर्स का टॉपिक सीधा सीधा यहाँ से आपको क्वेश्चन उठा के पूछेगा आने वाले पेपर में। अब रोमशी और दूधगंगा की बात करूं तो अगर मुझे थोड़ा भी आइडिया हो कि ये दोनों ट्रिब्यूटरीज किसकी हैं, ये दोनों ट्रिब्यूटरीज मेरी झेलम की हैं। अब अगर मुझे पता है कि ये मेरी ट्रिब्यूटरीज झेलम की हैं तो ऑब्वियसली मैं चेनाब क्वेश्चन से निकाल दूंगा, अस्किनी निकाल दूंगा, इंडस निकाल दूंगा। देखो ये ट्रिक क्वेश्चन है, चेनाब और अस्किनी सेम ही है, चेनाब का ही दूसरा नाम अस्किनी है। तो अगर चेनाब मुझे पता है कि चेनाब की ट्रिब्यूटरीज नहीं है तो ऑब्वियसली ये भी कैंसिल हो गया और इंडस की तो हो ही नहीं सकती। तो आंसर मेरा क्या बन जाएगा, झेलम। अगर आप चेनाब की बात करो, चेनाब जो रिवर है वो ओरिजिनेट होती है बारालच्चा पास से, जो हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। चेनाब चंद्र और भागा स्ट्रीम से मिलके बनती है, जो टांडी रीजन ऑफ हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। उसके बाद चेनाब यहाँ से चलने के बाद पाडर रीजन से एंटर होती है जम्मू कश्मीर में, जो आप किश्तवाड़ जिसे आप कहते हो एरिया, उस किश्तवाड़ से होते होते, रियासत से होते होते, अखनूर से होते होते फिर वो पाकिस्तान में चली जाती है। अगर मैं चेनाब रिवर को थोड़ा सा और ग्रिल करूं तो उसकी कुछ इंपॉर्टेंट राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज बनती हैं, जैसे मारुसदार रिवर, जैसे अंस रिवर जिसपे सलाल प्रोजेक्ट पाया जाता है, और कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज बनती हैं जैसे तवी रिवर या फिर नीरू रिवर। तो मोटा मोटा भी अगर मुझे चेनाब रीजन रिवर के बारे में याद हो तो मुझे ये बताया कि रोमशी और दूधगंगा ये नाम मैंने चेनाब में नहीं सुने हुए। तो अगर मैं उसके बाद अगर आपसे झेलम की बात करता हूं, अगर मैं आपसे झेलम रिवर की बात करूं तो झेलम रिवर हमारी वेरीनाग से स्टार्ट होती है, जो ऑक्टागोनल स्प्रिंग है जो पाया जाता है कश्मीर में, वहां से स्टार्ट होके श्रीनगर से अनंतनाग से स्टार्ट होके श्रीनगर से चलते चलते बारामूला उड़ी से ये पाकिस्तान में एंटर कर जाती है। और इसकी जो कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं उनके नाम हैं रोमशी, रैम्बियर, दूध गंगा, फिरोजपुर नाला, उसके बाद आ, हाँ, और कुछ राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं इंपॉर्टेंट, आरपत, कोल, ब्रिंजी, सांद्रेन, लिद्दर, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, झेलम की। तो अगर आपको मोटा मोटा भी ये याद होता कि झेलम और चिनाब की ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी हैं जो कि बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप ये आइडिया लगा सकते हो कि यहाँ पे आंसर मेरा झेलम बनने वाला है। चिनाब अगर, अगर चिनाब आंसर होता तो अस्किनी कैसे आंसर होता, ये तो आपस में ही कॉन्ट्राडिक्टरी, ये कैंसिल हो गए, इंडस तो हो ही नहीं सकता, तो डायरेक्टली आंसर मेरे पास इसका क्या आ जाता है, that is Jhelum river. So Romshi और दूध गंगा लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, झेलम रिवर की। ठीक है, आई होप आपको समझ आ गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, ये आपको जम्मू कश्मीर क्लाइमेट से क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन है कि which range protects Kashmir from Siberian winds, Central Asian winds. देखो कोई भी क्वेश्चन है उसके पीछे एक छोटा मोटा कोई ना कोई कंसेप्ट तो होगा। अगर वो कंसेप्ट आपको आता होगा तो जरूरी नहीं है आपको परफेक्टली क्वेश्चन पेपर में आए उस कंसेप्ट के हिसाब से आप अपना आंसर डिराइव कर सकते हो। अब इस क्वेश्चन को क्या अप्रोच होनी चाहिए? सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि which range protects Kashmir from Siberian winds. Siberian winds या फिर Central Asian winds. Siberian winds या फिर सेंट्रल एशियन विंड्स का मतलब, मान लो, मान लो ये हमारा प्यारा इंडिया है, भारत है, ये पार्ट जम्मू कश्मीर का है, ठीक है, ये पार्ट हमारे पास जम्मू कश्मीर का पार्ट है, ये वाला जे एंड के। इसी पार्ट में नॉर्थ की मेजर माउंटेन बेल्ट भी पाई जाती है, जैसे काराकोरम बेल्ट, जैसे लद्दाख बेल्ट, जैसे ज़स्कर बेल्ट, जैसे ग्रेटर हिमालयस बेल्ट, जैसे पीर पंजाल बेल्ट और जैसे शिवालिक बेल्ट। अभी मैं इनको बहुत डीप में नहीं बताने वाला हूँ, बस आपसे कंसेप्ट एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि उस कंसेप्ट से कैसे हमने ये वाला आंसर अपना निकाला। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसी कौन सी रेंज है, मेरी कौन सी रेंज है जो कश्मीर को, कश्मीर को Siberian winds, Central Asian winds, मतलब जो यहां से विंड्स कश्मीर में आ रही हैं उनसे बचा रही है। इन विंड्स को हम नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस भी बोलते हैं। नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस का मतलब जो नॉर्थ वेस्ट, जो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन से आ रही है। अगर मैं साउथ वेस्ट मानसून की बात करूं तो उसका नाम साउथ वेस्ट मानसून इसलिए पड़ा क्योंकि वो साउथ वेस्ट डायरेक्शन से आ रहा था। वैसे ही जो नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस है इसका मतलब वो नॉर्थ वेस्टर्न डायरेक्शन से आ रही है। फर्स्ट। सेकंड बात ये, ये वो विंड्स हैं जो मेडिटेरियन सी के आसपास के इलाके से ओरिजिनेट होती हैं और सर्दियों में जम्मू कश्मीर पंजाब को हिट करती हैं।
आपने ये रियलाइज किया होगा जब आपने ज्योग्राफी कभी पढ़ी होगी कि जब भी सर्दियां होती हैं तो जम्मू कश्मीर और पंजाब के एरियाज को पानी मिलता है बारिश का, which is good for rabi crops also. ये क्वेश्चन भी आपको आ सकता है और ये ज्योग्राफी का बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट भी है। तो ये वही क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसी रेंज है जो Siberian winds, central Asian winds या फिर मेडिटेरेनियन विंड्स से जम्मू कश्मीर को बचाती है। अब ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बड़े पहलू हैं। पहला पहलू तो ये कि इसको ही नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस बोलते हैं। अभी जो दिसंबर जनवरी चल रहा है इसमें हमें इसी विंड से पानी मिलने वाला है। जो बारिश अभी हो रही है, कुछ दिन पहले भी जो बारिशें हुई हैं वो इसी का पार्ट है, that is north western disturbances. अगर मैं वर्ल्ड क्लाइमेटोलॉजी की बात करूं तो ये वही है जिनको वेस्टर्लीज ड्राइव करती हैं जम्मू कश्मीर में। इसका जो कोर रीजन बनता है वो बनता है वेस्टर्लीज। तो आपको ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जम्मू कश्मीर में जो बारिश पड़ रही है क्लाइमेट पॉइंट ऑफ व्यू से, वो बारिश अल्टीमेटली उस बारिश का रीजन क्या है? क्या उसका रीजन ट्रेड विंड्स है, क्या उसका रीजन ईस्टर्लीज है, क्या उसका रीजन वेस्टर्लीज है, या नन ऑफ द अबव? तो उस क्वेश्चन में उसका आंसर बन जाएगा वेस्टर्लीज। वेस्टर्लीज की डायरेक्शन ऐसे होती है, इसीलिए ये जो वेस्टर्लीज है ये इस डायरेक्शन में जे एंड के या पंजाब को हिट करती हैं। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये आपसे पूछ सकते हैं कि बताओ कि ये जो वेस्टर्लीज जम्मू कश्मीर पंजाब को हिट करती हैं, क्या ये हमारे लिए अच्छी है या बुरी है? सो ये हमारे लिए अच्छी है बिकॉज इसमें रबी क्रॉप्स को बेनिफिट मिलता है, पानी मिल जाता है, जो उनकी पानी की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाती है कुछ हद तक। दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता है। नया क्वेश्चन इसमें से ये बन सकता है, अब मेन क्वेश्चन पे चलते हैं। तो साउथ वेस्ट मानसून आपको पता चल गया, वैसे ही आपको मैंने नॉर्थ वेस्ट मानसून का भी बताया या नॉर्थ वेस्ट विंड्स का बताया। अब कह रहे कि जम्मू कश्मीर की कौन सी ऐसी रेंज है जो इसको प्रोटेक्ट करती है। प्रोटेक्ट करने का मतलब जो इसको रोकती है आगे आने से। ये कुछ ऐसे अगर आ रही है, अगर ये कुछ ऐसे आ रही है यहां से, तो ऐसी कौन सी रेंज है, रेंज का मतलब ऐसी कौन सी नॉर्दर्न पहाड़ी या पहाड़ी या उसकी पहाड़ी की बेल्ट है जो इसको रोक देती है। रोकने का मतलब क्या है वो भी आपको बता देता हूं। देखो ये आपने वैसे पढ़ा ही होगा, एक होता है ये मान लो कोई माउंटेन है और ये यहां से कोई विंड आ रही है, तो ये विंड जब इस माउंटेन से टकराती है तो यहाँ पे विंड्स इकट्ठी हो जाती हैं, हवा इकट्ठी हो जाती है जिसमें वाटर कंटेंट होता है और यहीं पे बारिश हो जाती है। इस पहाड़ के से टकराने की वजह से ये जो पानी है ये ज़्यादातर पानी यहीं गिर जाता है और इस साइड नहीं जा पाता, तभी इसको विंडवर्ड साइड और इसको लीवर्ड साइड ऑफ माउंटेन कहा जाता है। ये ज्योग्राफी का कंसेप्ट है। अब यही कंसेप्ट एक्चुअली आपको जम्मू कश्मीर के पर्सपेक्टिव से पूछा गया है। पूछ क्या रहा है? पूछ रहा है कि बताओ ये जो मेरे पास ओरोग्राफिक रेनफॉल का सिनेरियो है, इसको ओरोग्राफिक रेनफॉल बोलते हैं। ये कह रहा है कि जो मेरे पास इस ओरोग्राफिक रेनफॉल का सिनेरियो है, इस ओरोग्राफिक रेनफॉल में जो विंडवर्ड साइड और लीवर्ड साइड है, जिसकी वजह से एक जगह पे ज्यादा बारिश और एक जगह पे लीस्ट डेफिशिट बारिश हो रही है, वो कौन सी पहाड़ी सेम सिचुएशन जे एंड के में बना रही है। पहाड़ी मतलब कौन सी बेल्ट सेम सिचुएशन में जे एंड के बना रही है। ऑप्शन है Pir Panjal range, greater Himalayas range, Ladakh range, Shivalik range. इसका आंसर है ग्रेटर हिमालयाज रेंज।
इसका मतलब जो मेरे पास यहाँ पे ग्रेटर हिमालय की पहाड़ियां हैं, जो मेरे पास ग्रेटर हिमालय की पहाड़ी हैं, वो क्या करती हैं, वो इन विंड्स को आगे जाने से रोकती हैं और जिसकी वजह से नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस यहां तक ही सीमित हो जाती हैं और सारा पानी यहीं गिर जाता है, क्योंकि यहीं पे इसका विंडवार्ड साइड बन जाता है और लीवार्ड साइड क्या रहता है, सूखा रहता है। ये एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जम्मू कश्मीर के क्लाइमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका आंसर क्या बनेगा अल्टीमेटली, ग्रेटर हिमालयन। इसके बीच में मैंने आपको और भी कई क्वेश्चंस बता दिए जो बन सकते हैं। एक और क्वेश्चन बन सकता है, मान लो आपको ये क्वेश्चन पूछें कि साउथ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस जो इंडिया में आती हैं, पहले तो साउथ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस का रीजन क्या, आंसर is trade winds. अब साउथ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस जो इंडिया में आती हैं, पर्टिकुलरली जब वो जे एंड के में जाती हैं या जे एंड के में जाती हैं, तो ऐसी कौन सी पहाड़ी है, अगेन सेम क्वेश्चन, ऐसी कौन सी रेंज है जो इसको आगे जाने से रोकती है या फिर इसके लिए विंडवार्ड साइड और लीवार्ड साइड की सिचुएशन बना देती है। Answer would be Pir Panjal range. तो आपको जम्मू कश्मीर की बारिश से लिंक करके, जम्मू कश्मीर के क्लाइमेट से लिंक करके साउथ वेस्ट का क्वेश्चन पूछे तो answer would be Pir Panjal. इसी जम्मू कश्मीर के क्लाइमेट में रेंज के लिए अगर आपको ये पी रेंज के लिए आपको ये मेडिटेरियन क्लाइमेट का, साइबेरियन विंड्स का या सेंट्रल एशियन विंड्स का क्वेश्चन पूछे, answer would be Greater Himalayan range. These are the most important concepts in climatology, in geography, जो आपको जम्मू कश्मीर क्लाइमेट के साथ जोड़ के पूछे जा सकते हैं और बड़े कॉमन क्वेश्चन भी बन सकते हैं। सो, ये है इनके पर्सपेक्टिव्स और इनके आंसर्स। मेरे को लगता है आपको समझ आ गई है मैंने जो बताया। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is called a screw horn goat. ये सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा हुआ है फोना में से कि स्क्रू हॉर्न गोट इनमें से किसका नाम है। ठीक है, अब मान लो मुझे ये आंसर भी नहीं पता, वैसे तो मुझे पता है, पर मान लो मुझे ये आंसर नहीं पता या मुझे डाउट आ गया पेपर में कि हो सकता है किसी दो में से एक का डाउट आ जाए, या मुझे लग रहा है मुझे आता है पर मैं कैसे सॉल्व करूं, मुझे श्योर नहीं है कि ये क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो पहली बात हंगुल, पहला ऑप्शन है हंगुल। हंगुल हम सबको पता है हमारा स्टेट एनिमल है, तो हंगुल सबने देखा ही है। हंगुल के स्क्रू हॉर्न गोट मतलब कि जिसके सींग कैसे हैं, स्क्रू की तरह, ऐसी कोई विशेषता तो हंगुल की है नहीं है, तो ऑब्वियसली हंगुल तो मेरा आंसर नहीं हो सकता। अब चलते हैं हिमालयन थार की तरफ। हिमालयन थार वो वाली गोट है जो हमारे पैंथर या फिर स्नो लेपर्ड, जिसे हम जम्मू कश्मीर में देखने को जो मिलता है हमें स्नो लेपर्ड, उसका फेवरेट फूड है। उसका फेवरेट फूड हिमालयन थार है, मतलब उसको हिमालयन थार को खाने में सबसे ज्यादा मजा आता है। मान लो उसके पास हिमालयन थार है, कैपरा आइबेक्स है और हंगुल है, और उसको चूज करना है कि मैं किस पे अटैक करूं, he will surely attack on Himalayan tahr, क्योंकि उसका फेवरेट फूड कौन सा है, हिमालयन थार है। इस क्वेश्चन को रेसिप्रोकेट करके हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि हिमालयन थार का बेसिक एनिमी कौन है, तो वो कौन बन जाएगा उस टाइम, स्नो टाइगर बन जाएगा। एनी how, तो ऑब्वियसली ये जो हिमालयन थार है इसमें भी ऐसी कोई विशेषता नहीं है स्क्रू हॉर्न गोट वाली, तो आंसर मेरा बचा कैप्रा फाल्केनोरी। सो कैप्रा फाल्केनोरी ही है जिसका दूसरा नाम है स्क्रू हॉर्न गोट।
इस चैप्टर की थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि आपको याद करना ही पड़ेगा। आपको याद नहीं करना तो आपको कोई ट्रिक बनाना या फिर आपको किसी तरह से एक बार उसको रीड करना है अच्छे से सो that आपको मेमोराइज हो पाए कि किसका साइंटिफिक नेम क्या है और कितने कितने नाम से हम किसी एक पर्टिकुलर फोना को जानते हैं जम्मू कश्मीर में प्रोमिनेंटली। तो इस सेंस में आपको याद तो करना ही पड़ेगा, पर फिर भी इसका आंसर क्या बनता है अगर पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि स्क्रू हॉर्न गोट का दूसरा नाम क्या है, answer would be Capra falconeri. इसी में आपसे अगर पूछ लें हिमालयन थार किसका का एनिमी कौन है, that would be snow leopard, या स्नो लेपर्ड का फेवरेट फूड कौन है, that would be Himalayan tahr. Hangul क्या है, हंगुल है हमारा स्टेट एनिमल, ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। हंगुल प्रोजेक्ट कब आया था जम्मू कश्मीर में, ये प्रोजेक्ट क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। और हंगुल की जो आईयूसीएन स्टेटस है दैट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड, तो ये भी पूछ सकते हैं कि बताओ इसका आईयूसीएन स्टेटस है क्या है। ठीक है, ये कुछ क्वेश्चन इसमें से बन सकते हैं, तो जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। देखो क्वेश्चन सामने एक ही है, लेकिन इनमें से कई ज्यादा क्वेश्चंस डिराइव हो सकते हैं और आपको पेपर में कुछ भी आ सकता है। तो अगर हम क्वेश्चन डिस्कस करें तो हम कोशिश करेंगे उसमें से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं मैं आपको बताऊं, जितने कंसेप्ट्स बनते हैं मैं आपको बताऊं कि कहीं ना कहीं पेपर में मेरे कंसेप्ट्स या मेरे ये क्वेश्चंस आपके काम आ जाएं। और खासकर ये अप्रोच आपको लड़ानी है कि कैसे एक आंसर को मैंने अप्रोच करना है सो that मेरा वो आंसर पेपर में मैं ठीक करके आऊं। ठीक है, ये सब बातें मैं आपके साथ स्पेशली VLW के Exam के लिए कर रहा हूँ जो आने वाले कुछ दिनों में होने वाला है। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे आपके सामने मेरा, that is carpet made from beaten wool या फिर made by rolling pressing wool is option Namda, Gabba, Amli, Pashmina. देखो अगर मुझे ये क्वेश्चन सॉल्व करना होगा तो मैं सबसे पहले कोशिश करता हूं, जब भी मैं पेपर देता हूं या आपको पेपर देना चाहिए, सबसे पहले आप, आप किसी आंसर को टिक करने के बजाय आप उन आंसर्स को क्रॉस करो जो आपको 100% या 99% पता ही नहीं है। जैसे मुझे पता है कि बीटन वूल या रोलिंग प्रेसिंग वूल का कोई भी कंसेप्ट पश्मीना में नहीं है, क्योंकि ये तो सीधा-सीधा एक स्पेशल गोट से मिलता है, तो ये तो मेरा आंसर हो ही नहीं सकता, तो ये मेरा खत्म हो गया। नेक्स्ट अमली, अमली में कुछ कलरफुल प्रिंटिंग होती है, ये मुझे पता है, तो ये भी नहीं हो सकता। बचा मेरे पास नामदा और गब्बा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कारपेट्स हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रग हैं जम्मू एंड कश्मीर के, जो आपको एक बार पढ़ के जाने में आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो जब भी हम बीटन वूल या रोलिंग एंड प्रेसिंग वूल की बात करते हैं, ये जो रोल या प्रेस किया जाता है ये किया जाता है मॉइस्चर और हीट को यूज करके। आपने कभी देखा होगा आपके किसी रिश्तेदार के घर पे या आपके अपने घर पे एक बेसिकली ये कुछ वाइट या dull white off white colour का एक कारपेट होता है जिसके ऊपर एक प्रिंट को चिपकाया जाता है। एक वूल का प्रिंट होगा, रग होगा, प्रिंट उस वाइट कारपेट या ऑफ वाइट कारपेट के ऊपर चिपकाया जाता है, दैट इज उसको सिया नहीं जाता। फर्क ये है कि उसको चिपकाया जाता है। अब उसको चिपकाया किसी गम के साथ भी नहीं जाता, उसको सीधा सीधा चिपकाया जाता है by the application of rolling pressing wool, that is it is also called as felting. आपको ऐसे भी पूछ सकते हैं कि फेल्टिंग प्रोसेस जो है, फेल्टिंग जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस किस रग में अप्लाई किया जाता है जम्मू कश्मीर में? Again the answer would be Namdas.
तो ये जो आंसर है नमदास। इसका मतलब कि जब भी आपको बीटन वूल की बात करें या जब भी आपके साथ रोलिंग एंड प्रेसिंग की बात करें, जब भी आपके साथ एप्लीकेशंस बताएं किसी की फेल्टिंग की एप्लीकेशन, जैसे मॉइस्चर यूज कर रहे हैं या फिर प्रेशर यूज कर रहे हैं, the answer would always be Namdas, the answer would always be Namdas. और अगर आपसे ओल्ड वूल की बात करें कि कोई ओल्ड पुरानी वूल किसी ने बेच दी, किसी से ले ली और उसको यूज करके एक नया कारपेट तैयार किया गया, बेसिकली ओल्ड वूल जो मेन वर्ड है वो अगर आपको पेपर में देखने को मिलता है देन यू फिर गो फॉर गब्बा। यही फर्क है गब्बा और नमदा में। गब्बा में एक्चुअली गब्बा में तो हाई क्राफ्ट प्रिंटिंग होती है, नामदा में तो सिर्फ एक पैटर्न चिपकाया जाता है, पर गब्बा में स्पेशली ओल्ड वूल को यूज किया जाता है, इन शॉर्ट रिसाइकल किया जाता है। ये दो डिफरेंसेस है मेन गब्बा और, अ, नामदास में जो आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर नामदा बनता है, और जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए हैं इन पॉइंट्स के बिहाफ पे भी अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो उसका आंसर भी क्या बन जाएगा, नामदास ही बन जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। ओके, आपके सामने जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये सीधा सीधा क्वेश्चन है, इसमें कोई वो नहीं है, याद करने वाली चीज़ नहीं है या समझने वाली चीज़ नहीं है, ठीक। ये क्वेश्चन है which garden is called as the garden of love, प्यार का पार्क या प्यार का गार्डन किसे कहा जाता है? जम्मू कश्मीर में शालीमार बाग को गार्डन ऑफ लव कहा जाता है, ठीक है। जम्मू कश्मीर में शालीमार बाग और निशात बाग दोनों बड़े फेमस हैं, आप एक बार जरूर इनको देख के जाइएगा पेपर से पहले। बागे भोर जो है ये चट्ठे वाली साइड है जम्मू कश्मीर में, और ये बागे बहु भी जम्मू कश्मीर का पार्क है, जम्मू का पार्क है प्रोमिनेंटली, दोनों जम्मू के पार्क हैं और ये दोनों कश्मीर के पार्क हैं, ठीक है। उसके बाद name the tourist spot where from the where from the famous trek of Shankhpal starts. So आपके सामने एक और क्वेश्चन आया। अब ये क्वेश्चन जो है जान के मैंने डाला, इस क्वेश्चन में आपको मैं ये चीज बताना चाहता हूं कि कोई इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन तो अपने आप में इंपॉर्टेंट है ही, पर उसके आसपास वाली चीजें भी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। JKSSB खासकर क्या करती है आजकल, जो प्रोमिनेंट टूरिस्ट पोजीशंस हैं, डेस्टिनेशंस हैं, उसके आसपास जो मेन मेन चीजें मिलती हैं उस पर क्वेश्चन पूछ देती है। मान लो गुलमर्ग में एक, अ, सेंट मेरीज चर्च बड़ा फेमस है, गुलमर्ग के अंदर ही वो चर्च पाया जाता है, तो आपको वो क्वेश्चन पूछ सकती है कि बताओ सेंट मेरीज चर्च गुलमर्ग में या फिर सेंट मेरीज चर्च कहाँ पे, ऑप्शन देगा गुलमर्ग, ऑप्शन दे देगा जम्मू या पटनी टॉप या सनासर, कुछ भी, तो आप आंसर वुड बी गुलमर्ग। इसका मतलब कुछ इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस ऐसी भी हैं जिसके आसपास की जगहें जानना भी बड़ा जरूरी है। वैसे ही एक इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है मेरे पास, वो है मेरा शंखपाल ट्रैक। शंखपाल जो ट्रैक है ये मान लो, मान लो ये जम्मू है, हम जम्मू से जब चलते हैं रास्ते में पटनी टॉप आता है, तो पटनी टॉप से लेफ्ट को अगर हम चले जाएं, पटनी टॉप से अगर सीधा चले जाएं तो हम कश्मीर चले जाएंगे, अगर पटनी टॉप से लेफ्ट को हो जाएं तो यहाँ पे कुछ सतारह किलोमीटर आगे जाके आपको शंखपाल का ट्रैक मिलता है, जो असल में सनासर के पास है।
रास्ता तो पत्नी टॉप से जाता है, पर मिलता कहाँ पे? सनासर के पास। तो इसका मतलब शंखपाल ट्रैक बेसिकली किसके पास है? सनासर के पास। तो इसका मोस्ट प्रोमिनेंट आंसर मैं कौन सा लगाऊंगा? सनासर लगाऊंगा। ठीक, अब ये जो शंखपाल ट्रैक है ये बहुत फेमस ट्रैक है, कुछ 14 से 18 किलोमीटर का ट्रैक है ये। ये सनासर से एक अल्पाइन फॉरेस्ट है, अल्पाइन फॉरेस्ट से होते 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 आप ऊपर जाते हो और आपको वहां पे कुछ 3000 साल पुराना शिव जी का मंदिर दिखता है। दैट इज शिव टेम्पल है जो इसका फाइनल डेस्टिनेशन है शंखपाल ट्रैक का, जो कि आपको सनासर के पास पाया जाता है। तो ये चीज़ें तो आपको डायरेक्टली याद होनी चाहिए या कहीं पे पढ़ी होनी चाहिए, तभी आप इसको अप्रोच कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं इस क्वेश्चन को करता तो मैं सनासर और पत्नी टॉप में कंफ्यूज हो सकता था, जिसको मैंने आपकी कंफ्यूजन दूर कर दी। बाकी मानसर के पास ऐसा कोई ट्रैक नहीं है और देवी पिंडी भी अलग से एक ट्रैक है जो इस शंखपाल से कोई भी लिंक नहीं रखता। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर मेरा क्या बनता है, most prominent answer would be that is Sanasar. Next चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, Pongal Jallikattu festivals belongs to which state. तो ये तो मेरे पास एक फिर से एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसके लिए आपको आर्ट एंड कल्चर जो है जम्मू कश्मीर का तो पढ़ना ही है, इंडिया का भी अलग से पढ़ना पड़ेगा। आर्ट एंड कल्चर में आपको डांस फॉर्म सारी पढ़नी है, आपको इसमें फेस्टिवल सारे पढ़ने हैं, आपको वर्ल्ड यूनेस्को की जो वर्ल्ड फेमस साइट्स हैं वो पढ़नी है और इनके आपस में लिंक भी देखने पड़ते हैं। ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी इस चैप्टर में, तब जाके आपको ये क्वेश्चन आएगा। ये क्वेश्चन हमारा इंडिया का क्वेश्चन लिया गया, दैट इज पोंगल जल्लीकट्टू कहाँ के फेमस डांस फॉर्म्स हैं या फेस्टिवल्स हैं, सॉरी, आंसर इज तमिलनाडु। देखो अब अगर मुझे ये क्वेश्चन करना होता, अगर मुझे नहीं आता फॉर एग्जाम्पल, तो मैं क्या करता, मैं सबसे पहले तो जम्मू कश्मीर को क्रॉस करता, क्योंकि मुझे पता है कि जम्मू कश्मीर में तो हम ना पोंगल मनाते हैं ना ही जल्लीकट्टू मनाते हैं। उसके बाद हिमाचल प्रदेश को भी कैंसिल करता, क्योंकि नॉर्थ के रीजन्स में कभी मैंने ये नाम नहीं सुने। मोस्ट इंपॉर्टेंट हिमाचल के जैसे हल्दा है, और हल्दा हो गया, या फिर और कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स है हिमाचल के, तो ये जो हिमाचल है ये भी अपने क्वेश्चन से एलिमिनेट कर सकता था। यहाँ पे मेरी कंफ्यूजन बनती थी, पर वो कंफ्यूजन अब वही दूर कर सकता है जिसने बेसिकली इसको एक बार पढ़ा हो। Therefore answer for Pongal Jallikattu is Tamil Nadu. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जो है वो है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाँ सॉरी वो मेरे से गलत क्लिक हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है गराहा, सारंगी, रबाब जो प्रोमिनेंटली प्ले किए जाते हैं वो कहाँ किए जाते हैं। अब ऑब्वियसली ये जम्मू कश्मीर कल्चर का क्वेश्चन आपके पास। ये जो इंस्ट्रूमेंट्स की बात कर रहा है, ये कह रहा है ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये जम्मू कश्मीर के किस प्रोमिनेंट डांस फॉर्म में यूज किए जाते हैं, किस प्रोमिनेंट डांस फॉर्म के जम्मू कश्मीर में ये इंस्ट्रूमेंट्स यूज किए जाते हैं। ठीक, तो ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं गराहा, सरंगी, रबाब, ये यूज किए जाते हैं हमारे चक्री में, ये यूज किए जाते हैं हमारे चक्री में। देखो अब आपको ये चीजें कैसे याद रखनी है। अब जो रॉफ डांस है, अगर उसकी मैं बात करूं, जो रॉफ डांस है इसमें क्या करती हैं दो लेडीज या फिर group of ladies, group of, जो गर्ल्स होती हैं वो आपस में पीछे में कमर में हाथ रख के या एक दूसरे को कमर से पकड़ के एक फैशन में आगे या पीछे या आगे या पीछे ऐसे फैशन में डांस परफॉर्म करती हैं। ये डांस प्रोमिनेंटली ईद पे या फिर त्योहारों पे सेलिब्रेट किया जाता है, किया जाता है कश्मीर प्रोविंस में प्रोमिनेंटली। तो रॉफ तो इसका आंसर नहीं हो सकता, रॉफ में तो किसी इंस्ट्रूमेंट की बात ही नहीं होती, तो मैं ये एलिमिनेट कर देता हूँ फिलहाल के लिए। उसके बाद बखल जो है, बखल जो सॉन्ग है या बखल जो डांस फॉर्म है, ये वो डांस फॉर्म है जिसमें कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं बजता, जिसमें कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं बजता। मान लो वो जो गाना फेमस हुआ था, नौकरी नहीं लगनी, पावे डिग्री करी लो चार, मतलब वो जो गाना जब फेमस हुआ था तो वो गाना एक ट्रेडिशनल गाना था, किसी ने गाया, किसी पहाड़ पे गाया मान लो, किसी ने कॉपी किया, कॉपी करते करते हमारा कल्चर में आ गया, मतलब हमें एक्सेप्ट किया, हमें अच्छा लगा और वो प्रोमिनेंटली फल फूल गया। ऐसा कोई डांस जो बिना इंस्ट्रूमेंट के गाया जाता हो, जो सबको पसंद आए और उसमें प्रोमिनेंटली कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं बजता, उसको हम बखल के नाम से जानते हैं। तो इसलिए बखल तो नहीं हो सकता क्योंकि इसमें तो इंस्ट्रूमेंट बजता ही नहीं है, और रॉफ में भी इंस्ट्रूमेंट तो बजता ही नहीं, मतलब इसमें प्रोमिनेंटली ये इंस्ट्रूमेंट नहीं बजते रॉफ में, ऐसे तो चलो म्यूजिक चलता है। उसके बाद आ गया कुद। कुद एक बहुत इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है जम्मू कश्मीर का, जो लोक देवता के लिए परफॉर्म किया जाता है। ये कुछ 15 से 20 लोग परफॉर्म करते हैं प्रोमिनेंटली, और इसमें जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स बजते हैं, मैंने अपनी जे एंड के जी के सीरीज में भी बताया था इसका ट्रिक, मैंने ऐसे याद रखा हुआ है कि फार्मर्स ने क्यूट डांस किया, सो फार्मर्स ने क्यूट डांस किया क्योंकि ये फार्मर्स के लिए डांस है, दैट इज कुद डांस, ठीक है ना, जो फार्मर्स परफॉर्म करते हैं लोक देवता के लिए। तो फार्मर से ही मैंने अपना ट्रिक बनाया, F for flute, N for Narasimha जो कुछ ऐसे शेप का होता है, सी फॉर छैना आपको पता ही है, और D for drums, C for छैना, डी फॉर ड्रम्स। तो जो चार प्रोमिनेंट इंस्ट्रूमेंट बजते हैं कुद डांस में वो तो ये है, फ्लूट, नारसिम्हा, छैना, ड्रम, वो तो इससे बिल्कुल भी मिलते जुलते नहीं है। इसका मतलब कुद भी इसका आंसर नहीं हो सकता, पीछे बचा चक्री, therefore the answer for the particular question will be चक्री। अब चक्री में क्या क्या बज रहा है देख रहे हो आप, गराहा, सरंगी, रबाब। मैंने इसका ऐसे ट्रिक बनाया हुआ चरकी का, अगर आपको अच्छा लगता तो आप भी याद करो, दैट इज रब्बी शेरगिल, हारमोनियम बजाता है, ठीक है। आर फॉर रबाब, S for sarangi, G for garaha, ठीक है, और एच फॉर हारमोनियम। तो ये सारे के सारे किसके हैं? ये प्रोमिनेंटली खुद के बन गए, और चक्री वाले प्रोमिनेंटली कौन से बन गए? F N C D, that is farmer ने क्यों डांस किया। अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगता है आप यूज कर सकते हो, नहीं तो आप कोई अपना ट्रिक भी बना सकते हो। आपको जो भी करना है करो, पर किस तरह से इसको मेमोराइज आपको करना पड़ेगा, खासकर VLW के Exam के लिए, क्योंकि ये प्रोमिनेंटली दोनों डांस फॉर्म्स बड़े ही फेमस डांस फॉर्म है, और ये ऐसे डांस फॉर्म है जिसमें प्रोमिनेंट इंस्ट्रूमेंट्स बज रहे हैं। जैसे हाफिज जगमा में प्रोमिनेंट संतूर बज रहा था, मैं उसका क्वेश्चन लेके आया, और जो दो बच गए थे जिसमें कुछ प्रोमिनेंट इंस्ट्रूमेंट बच रहे थे वो कौन कौन से हैं? वो है एक, अ, चक्री और दूसरा कुद। तो आपको इस तरह से इन क्वेश्चंस को अप्रोच करना है कि मैं ऐसे पढ़ूं कि मेरे को सारा कंसेप्ट पता चल जाए और चार पांच इसके साथ जुड़ते जुड़ते वाले क्वेश्चन भी मैं कर लूं, तो इजीली फिर मेरा पेपर में, मेरी जीके में खासकर स्कोरिंग क्या हो सकती है, अच्छी हो सकती है। और जीके बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर है आपके Exam के लिए। एनी हाउ, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Question number 11, that is Naz and Bhinni Nala are the tributaries of which river. देखो ये क्वेश्चन ऑलरेडी VLW की सीरीज में पूछ चुका हूं मैं। अब इस क्वेश्चन में कई बच्चों ने हमें रेफरेंस भी डाली थी कि ये क्वेश्चन गलत है, कोई कह रहा था ये क्वेश्चन सही नहीं है, कोई कह रहा था इस क्वेश्चन को आंसर सही नहीं है, या किसी को ये क्वेश्चन मिल नहीं रहा था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की प्रॉब्लम ये रही बच्चों के लिए, खासकर इस VLW की सीरीज, टेस्ट सीरीज में जो भी चल रही है रिसेंटली, ये प्रॉब्लम ये थी कि बच्चों को ये क्वेश्चन कहीं पे इसका सोर्स नहीं मिल रहा था। तो मैं सबसे पहले इसका सोर्स बता देता हूँ। आप Kathua dot N I C dot in, that is Kathua dot nic dot in पे जाओगे तो आपको वहां पे सब टॉपिक मिलेगा एक रिवर्स का, दैट इज कठुआ रिवर्स का, कि कौन कौन से रिवर्स कठुआ में पाई जाती हैं। उसमें आपको आंसर मिलेगा एक आंसर नहीं सॉरी ऑप्शन मिलेगा रावी रिवर का। जब आप उस रिवर के बारे में पढ़ोगे तो आपको एक ऑफिशियल स्टेटमेंट मिलेगी उग रिवर की ट्रिब्यूटरीज की, जो बेसिकली क्या है, नाज, भिन्नी नाला, या भिन्नी भी बोलते हैं इसको, नाला कहीं पर नहीं भी बोलते, तो कंफ्यूज मत होना, वहां पे नाज या भिन्नी लिखा होगा या भिन्नी नाला भी लिखा हो सकता है, एंड सेवा। ये कुछ इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं रावी रिवर की जो कठुआ दैट इज Jammu Kashmir से पास होती हैं। वही क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नाज और भिन्नी नाला कहाँ की ट्रिब्यूटरीज हैं, तो नाज और भिन्नी नाला जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये दोनों ट्रिब्यूटरीज हैं हमारी उग रिवर की। जो उग रिवर इंटर्न किसकी ट्रिब्यूटरी है, वो है रावी रिवर की ट्रिब्यूटरी। तो ये रावी रिवर, रावी रिवर छोटा सा ही टच देके जम्मू कश्मीर को पंजाब की ओर चली जाती है। तो वो जो छोटा सा टच देके जाती है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं रावी रिवर की जो आपको पढ़नी पड़ेगी, जिसकी इंटर्न कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं। जैसे मैंने आपको एक ये क्वेश्चन पूछा था तो इसका ये आंसर है। कोई इसको पर्सनली अच्छे से पढ़ना चाहता है, इस पूरी रिवर की ट्रिब्यूटरीज कहाँ पे हैं, कौन कौन सी हैं और जम्मू कश्मीर में कहाँ कहाँ लग रही हैं, कैसे जा रही हैं और इसको हम वाटरवे में कैसे कैसे यूज कर रहे हैं, वो सब बातें आप यहाँ जाके सीख सकते हो, ठीक है। सो नाज एंड भिनी नाला जो क्वेश्चन है, या जो ये क्वेश्चन पूछा गया ट्रिब्यूटरीज किसकी है, इसका आंसर है river Ug, that is in turn the tributary of Ravi river. River एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे जम्मू कश्मीर में। आपको जम्मू कश्मीर जीके में इंपॉर्टेंटली बड़ा बड़ा लिख के दिया हुआ है कि रिवर्स आपने पढ़नी है, तो इसलिए आपको एक बार गो थ्रू इसको करना ही चाहिए। इसके रिलेटेड भी और क्वेश्चंस वहां पे पूछे जा सकते हैं Exam में। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है एक मुगल गार्डन जरोखा बाग जिसका नाम है, जो कि बिल्ट बाय दैट इज जो नूर जहां ने बिल्ड किया था, बनवाया था, उस वो ओवरलुक किस लेक को करता है या वहां से कौन सी लेक दिखती है? Answer is direct answer is Manasbal lake. Manasbal lake will be the answer. कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको एक बार पढ़ने और आपके लिए हमेशा वो दिमाग में फिट हो जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें किसी सेंस की किसी जुगाड़ लगाने की, किसी अप्रोच लगाने की जरूरत नहीं है, ये सीधा सीधा क्वेश्चन है, इसका सीधा सीधा आंसर है दैट इज मानसबल लेक। जिसने कॉन्सेप्ट ये जिसने टॉपिक पढ़ा होगा वो इजीली इसका आंसर दे देगा। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट इज, हाँ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिर से फोना ऑफ जम्मू कश्मीर का क्वेश्चन है। Flora, sorry flora of Jammu Kashmir का, that is flora having needle like leaves known by the woods of the gods किसे कहते हैं? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को तोड़ना चाहूंगा कि ये क्वेश्चन एक्चुअली डिमांड क्या कर रहा है। ये क्वेश्चन अपने आप में एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है और वो कंसेप्ट क्या है जिस कंसेप्ट के बेसिस पे फिर ये आगे हमें ऑप्शंस दे रहा है उसे सॉल्व करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल फ्लोरा यानी पेड़ पौधे हैविंग नीडल लाइक लीव्स। अब नीडल लाइक लीव्स में अगर मैं ब्रेक कर दूं, अगर मैं नीडल लाइक लीव्स में ब्रेक कर दूं तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है ये पूछ रहा है कि ऐसे कौन से पेड़ हैं जिनके लंबे लंबे नीडल टाइप पत्ते होते हैं, जिसके लंबे लंबे नीडल टाइप पत्ते होते हैं। ऐसा कौन सा पेड़ है जिसके लंबे नीडल टाइप पत्ते होते हैं? ठीक, तो ये जो नीडल टाइप पत्ते होते हैं इसकी जगह वो पेपर में कॉनिफेरस वर्ड का भी यूज कर सकता था। अगर वो कॉनिफेरस लिखता, बोलता कि flora having coniferous leaves instead of needle like, then it would have been the same thing. पर कंफ्यूज करने के लिए वो कौन सा वर्ड यूज कर सकता है नीडल लाइक के लिए? कॉनिफेरस। तो अगर मैं ज्योग्राफी के फ्लोरा कंसेप्ट की बात करूं तो ऐसे कांटेदार तीखे पत्ते या कांटेदार तीखे लंबे पत्ते कौन से पेड़ों के पाए जाते हैं? वो उन पेड़ों के पाए जाते हैं जो पेड़ टेम्परेट फॉरेस्ट में बिलोंग करते हैं। मैंने ऑलरेडी बता दिया टेम्परेट फॉरेस्ट क्या होते हैं और दुनिया में किस कोने में पाए जाते हैं। आप थोड़े से पीछे क्वेश्चंस करेंगे तो आपको दिख जाएगा। दैट इज ट्रॉपिकल, ऊपर सब ट्रॉपिकल और उसके ऊपर टेम्परेट, नीचे भी वही sub tropical and temperate, then poles. So ये जो टेम्परेट रीजन है, इस रीजन के जितने भी पेड़ पौधे होते हैं यूजुअली, यूजुअली दैट इज 90 टू 95% वो कॉनिफेरस होते हैं या फिर वो नीडल लाइक होते हैं।
अब इसमें एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हमें बताओ जम्मू कश्मीर की ऐसी कौन सी बेल्ट है जो इस कॉनिफेरस टाइप लीव्स को या फिर इस नीडल टाइप लीव्स को सपोर्ट करती है। मतलब जम्मू कश्मीर में आपको पता ही है काराकोरम, लद्दाख, ज़स्कर, चलो मैं एक्सक्लूड करता हूं क्योंकि वो लद्दाख में आते हैं। जम्मू कश्मीर में बोलता हूँ ग्रेटर हिमालयाज, पीर पंजाल, शिवालिक्स। तो आपको क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि बताओ इन तीन बेल्ट्स में से जम्मू कश्मीर की ऐसी कौन सी बेल्ट है जिसमें कॉनिफेरस लीव्स या फिर नीडल टाइप लीव्स पाए जाते हैं। Answer would be greater Himalayas belt, greater Himalayan belt. तो एक क्वेश्चन आपको यहां से ये भी बन सकता है। इसका मतलब कि यहां तक क्वेश्चन का मतलब है कि ये क्या बोलना चाहता है, ये बोलना चाहता है कि ऐसा फ्लोरा बताओ जिसके नीडल टाइप लीव्स हैं। इसका मतलब ये कहीं ना कहीं ग्रेटर हिमालयस वाली बेल्ट की, ये कहीं ना कहीं ग्रेटर हिमालयस वाली बेल्ट की बात कर रहा है। ये बेल्ट मान लो मेरी ग्रेटर हिमालयस की, जिसमें नीडल टाइप लीव्स होते हैं जो इसकी प्रॉपर्टी है। तो यहां तक तो मुझे क्वेश्चन समझ आ गया। अगर क्वेश्चन यहीं तक होता और मुझे आंसर देना होता तो मैं सिल्वर फिर और सेड्रस देवदारा दोनों को टिक करता, क्योंकि दोनों ही टेम्परेट रीजन के पेड़ हैं, दोनों ही ग्रेटर हिमालय बेल्ट के पेड़ हैं और दोनों में ही coniferous that is needle type leaves पाए जाते हैं। पर उसने क्वेश्चन में, मतलब मैंने क्वेश्चन में क्या किया, एक और लाइन ऐड कर दी। क्या लाइन ऐड कर दी? That is known by the woods of God. मतलब अब दो प्रॉपर्टीज, ऐसा पेड़ जो इन सब प्रॉपर्टीज को भी होल्ड करता हो प्लस एक और प्रॉपर्टी को होल्ड करता है, that is it is also called as the woods of the god. यहां पे क्वेश्चन बदलता है, यहां पे मैं सिल्वर फिर को क्रॉस करता हूं, एलिमिनेट करता हूं। ये तो, तो पहले ही एलिमिनेट है क्योंकि ये तो टेम्परेट फॉरेस्ट में पाए ही नहीं जाते, ये तो सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के पेड़ हैं, तो ये तो पहले ही खत्म। टेम्परेट में ही नीडल टाइप लीव्स होंगे, टेम्परेट में ही कॉनिफेरस लीव्स होंगे, टेम्परेट में ही ग्रेटर हिमालयस बेल्ट है, तो ये तो खत्म पहले से, बचा सिल्वर फिर और सेड्रस देवदारा। तो अब woods of the gods prominently cedrus deodara को, या फिर देवदार का पेड़, जिसे आप देवदार का पेड़ कहते हैं, एक सेकंड, जिसे आप देवदार का पेड़ बोलते हैं, इसे वुड्स ऑफ गॉड भी कहा जाता है, या फिर इसके पास एक ऐसी प्रॉपर्टी भी होती है कि कीड़े मकोड़े, एंट्स या रेपेलेंट इसको लाइक नहीं करते। अब आप बोलोगे लाइक नहीं करते का मतलब, अब आपको ये मिलेगा that is it is repellent to insects, that is insects इसको नहीं खाते या फिर इसको कीड़ा नहीं लगता। पर आपको दूसरे सेंस में मैं बताऊं तो मैं इसको हमेशा ये कहता हूं कि कीड़े को इसका टेस्ट पसंद नहीं आता, इस पेड़ का जो टेस्ट है वो इंसेक्ट को पसंद ही नहीं आता, तो अगर इंसेक्ट को पसंद ही नहीं आएगा तो वो उसको खाएगा ही नहीं, इसलिए इसको एंटी रेपेलेंट भी कहा जाता है, मतलब जिसको कीड़ा नहीं लगता वो वाला पेड़ भी कहा जाता है, इसको वुड्स ऑफ द गॉड्स भी कहा जाता है। आंसर इज देवदार, या फिर इसका scientific name that is Cedrus deodara. तो इस तरह के क्वेश्चन आपको इस क्वेश्चन से बन सकते हैं, मतलब ये नॉलेज आपके पास थोड़ी होनी चाहिए, इस नॉलेज के बेसिस पे आप ऐसे हजार क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो इंपॉर्टेंट है आपको चीजों के कंसेप्ट्स, चीजों की इंफॉर्मेशन, चीजों की नॉलेज को यूज करना आना चाहिए, तभी एक अप्रोच बनती है कि आप आंसर को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, But Kot, it is But Kot and Gumber, it is But Kot and Gumber. So But Kot and Gumber are the tributaries of. So again ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो ट्रिब्यूटरीज में से पूछा गया, मतलब जम्मू कश्मीर की रिवर्स का क्वेश्चन आपके सामने आया। जम्मू कश्मीर की रिवर्स के क्वेश्चन के लिए आपको चिनाब और झेलम एटलीस्ट ये दोनों रिवर्स अच्छे से पढ़ के जानिए। मैं आपको बता देता हूँ, जो चिनाब रिवर है हमारी, जो हिमाचल से स्टार्ट होती है, चंद्र और भागा बारालाचा पास से अपना पानी एक टांडी रीजन में चंद्रभागा का मिलन होता है। चंद्रभागा दोनों बारालाचा पास से ग्लेशियर पिघलता है बारालाचा का, चंद्र और भागा स्ट्रीम बनती है, ये जाके टांडी रीजन में इकट्ठी होती है जहां पे इसका नाम चेनाब पड़ता है। फिर चेनाब किश्तवाड़ से, किश्तवाड़ से जम्मू कश्मीर में एंटर करती है। मान लो ये जे एंड के, ये हिमाचल की बाउंड्री है। फिर चेनाब रिवर किश्तवाड़ से जम्मू कश्मीर में एंटर करती है। किश्तवाड़ में जो रीजन है प्रोमिनेंटली उसका नाम है पाडर एरिया से जम्मू कश्मीर में एंटर करती है चेनाब, और आगे चलती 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 फिर ये पाकिस्तान में चली जाती है। अब जब ये किश्तवाड़ में एंटर करती है चेनाब तो इसको संसारी नाला पानी फीड करता है राइट बैंक से। थोड़ा आगे चलते हैं, किश्तवाड़ में ही मारुसदार रिवर इसको पानी देती है चेनाब को राइट बैंक ट्रिब्यूटरी से। देखो अगर रिवर ऐसे जा रही है तो ऑब्वियसली ये राइट बैंक ये लेफ्ट बैंक, तो मारुसदार रिवर इसको राइट बैंक से पानी देती है, ठीक है। इसी को वॉन, वॉन वन रिवर के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी JKSSB ने बड़ी बार पूछा है कि मारुसदार रिवर का दूसरा नाम क्या है, वॉन वन, और मारुसदार को इंटर्न किस ट्रिब्यूटरी से पानी मिलता है? One is Batkot again from Kishtwar and another is, another is Gumber again from Kishtwar. तो यहाँ तक मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चेनाब, चेनाब चली जम्मू कश्मीर में आई, पाडर संसारी नाला ने उसको पहले पानी दिया पाडर किश्तवाड़ में, उसके बाद जब वो आगे चली वन वन रिवर जिसका दूसरा नाम मारुसदार रिवर है, उसने इसको पानी दिया राइट बैंक ट्रिब्यूटरी बनके, और इंटर्न मारुसदार का पानी कहाँ से आया था, बटकोट और गुम्बर से। तो ऑब्वियसली बटकोट और गुम्बर किसकी ट्रिब्यूटरीज बन गई, मारुसदार रिवर की। अब ये जब तक आपको ये नॉलेज नहीं होगी रिवर्स की कि कौन से रिवर कैसे चली, कहाँ कहाँ पे गई और कौन कौन से पानी उसमें ऐड हुए, आपके लिए मुश्किल हो जाएगा इसको करना। सो थोड़ा सा एक बार देख के जाइएगा कि कैसे एक रिवर या कैसे झेलम रिवर और चेनाब रिवर आपस में चल रही हैं और कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज और डिस्ट्रीब्यूटरीज उसमें मिल रही हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। तो इस क्वेश्चन का आंसर बन गया मेरा मारुसदार रिवर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट इज थंग छंग थंगी गोट। छंग थंगी गोट ले लो, छंग थंगी एरिया ले लो, दोनों लद्दाख में, ठीक है। तो छंग थंगी गोट का दूसरा नाम है केल गोट। ये जो ही गोट है जिससे हमारे फेमस पश्मीना के शॉल बनते हैं।
और अगर आप किसी को आंसर नहीं भी इसका आता है तो एक हिंट क्वेश्चन में ये है कि which is known all over the world, all over the world. क्या ऐसा कोई शॉल जम्मू कश्मीर में है या ऐसा कोई, अ, फीचर या ऐसी कोई चीज जम्मू कश्मीर में है जो पूरे वर्ल्ड में फेमस है? हाँ, दैट इज पश्मीना शॉल। तो यहाँ से भी मैं अगर आइडिया भी लगाता तो मेरा आंसर बन जाता पश्मीना शॉल। अब अगर मुझे फिर भी आइडिया नहीं बनता इस क्वेश्चन का तो देखो क्या करता हूं मैं, शहतुश को ही रिंग शॉल बोलते हैं, शहतुश शॉल को ही रिंग शॉल नाम के नाम से जाना जाता है। इसका मतलब अगर शहतुश आंसर होगा तो ये नहीं हो सकता, ये होगा तो ये नहीं हो सकते, क्योंकि दोनों सेम चीजें, ये दोनों ही कट गए, ये दोनों ही कट गए। पीछे बचा रफल और पश्मीना, फिर अंदाजा इजी हो जाएगा लगाना। तो ऐसे भी आपको आंसर्स को अप्रोच करना है कि आपको देखना है ऑप्शन कौन कौन से दिए हैं और क्या वो ऑप्शन 100% एलिमिनेट हो सकते हैं। हाँ हो सकते हैं। अगर दोनों सेम ऑप्शन है तो इसका मतलब दोनों नहीं है, क्योंकि इसको शहतूश को ही रिंग शॉल बोलते हैं। अगर शहतूश को ही रिंग शॉल बोलते हैं तो दोनों में से एक ठीक हो सकता है, दोनों तो ठीक हो नहीं सकते, इसका मतलब दोनों के हैं, दोनों गलत। इसलिए भी मेरा एक अंदाजे से आंसर क्या आ सकता है, पश्मीना। मैं सोचता हूं, मैं ये चाह रहा हूं कि आपको मैं एक अप्रोच सिखाऊं साथ साथ में कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं और कैसे किसी इंफॉर्मेशन को यूज करके हम एक अप्रोच बना सकते हैं कि इस क्वेश्चन का शायद ये आंसर हो सकता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। That is largest wild life sanctuary कौन सी है जम्मू कश्मीर की। ठीक है, देखो ये क्वेश्चन बड़ा इजी क्वेश्चन है। इजी क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि इसके ऑप्शंस बड़े इजी हैं। ध्यान से देखो, पहला ऑप्शन है काराकोरम, लद्दाख में। भाई जब लद्दाख में है तो मैं तो जम्मू कश्मीर की बात कर रहा हूँ, लद्दाख तो अब अलग हो गया, तो ये तो खत्म, ये गया कैंसिल। नेक्स्ट इज थंग, छंगथंग। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि छंगथंगी या Changthang area belongs to Ladakh, तो ये भी फिर मेरा कैंसिल, तो ये दो तो मेरे कैंसिल हो गए। अब लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मेरे पास दो ही ऑप्शन है, ओवेरा अरू या फिर हिरपोरा ऑफ शोपियां। अब आपको एक बार तो लाइफ में ये पढ़ा होना चाहिए कि कौन सी सबसे बड़ी है, कौन सी सबसे छोटी है। अगर आप इतना भी पढ़ लोगे सबसे बड़ी कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है, सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हमारी है मेरे ख्याल से सली, अ, Jasrota wild life sanctuary. Jasrota wild life sanctuary Jammu Kashmir की मेरे ख्याल से सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, जो कठुआ में पाई जाती है। और, अ, ओवेरा अरू जो अनंतनाग में पाई जाती है वो सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो अगर आप सबसे छोटी और सबसे बड़ी भी अगर पढ़ के जाओगे तब भी आपका ये कॉन्सेप्ट सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि कंफ्यूजन दो में ही है, दो तो आपने पहले ही एलिमिनेट कर दिए, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर बनता है ओवेरा अबू, that is C answer. Next चलते हैं हम मुंदारी डांस। अब जो मुंदारी डांस है, अगेन ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है art and culture of India में से। मुंदारी डांस के अगर लिए मैं अगर आपको बताऊं, मुंदारी डांस जो है ये झारखंड का डांस है। डायरेक्टली बताता हूं इसका आंसर, ये झारखंड का डांस है। एक्चुअली मुंदन ट्री के लिए ये डांस किया जाता है, मुंदारी डांस। मुंदन ट्री से मुंदारी डांस बिलोंग्स टू झारखंड। वैसे ही कदम नाच कदम नाच भी एक डांस है जो करम सॉरी करम नाच एक डांस है जो कदम ट्री के लिए किया जाता है, वो भी कहाँ पे? झारखंड में। वैसे झारखंड में सरहुल भी किया जाता है, जनानी झूमर भी किया जाता है, मर्दाना झूमर भी किया जाता है। तो इस तरह से ये सारे डांस फॉर्म्स किसके हैं? झारखंड के हैं। अगर आपको झारखंड के डांस फॉर्म्स याद होंगे तभी आप इसको कर पाओगे, वरना मुश्किल हो जाएगा। जैसे वेस्ट बंगाल में गंभीरा किया जाता है, ढूनाची किया जाता है, अलकाब किया जाता है, मध्य प्रदेश में मटकी डांस किया जाता है, फूल पत्ती किया जाता है, और जवारी डांस किया जाता है, ग्रिदा किया जाता है, चरकुला किया जाता है, ये सब मध्य प्रदेश के डांस है। तो आपको थोड़ा सा तो पढ़ना ही पड़ेगा, एक ओवरव्यू लेना पड़ेगा। वैसे बड़ा मुश्किल है इसको याद करना, क्योंकि एक स्टेट में कम से कम दस बीस नाम तो होते हैं, करते करते फिर ट्वेंटी एट स्टेट्स या ट्वेंटी नाइन स्टेट्स को मल्टीप्लाई करोगे दस से तो कुछ चार पाँच छः सौ नाम तो आपको याद करने पड़ेंगे। अब ये मजबूरी तो है ही है, तो तभी पेपर भी उनके ही निकलते हैं जो अच्छी सी मेहनत करते हैं, ज़्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है। क्योंकि आज जम्मू कश्मीर में एक पॉइंट पे हज़ार से दो हज़ार बच्चा बैठा होता है, वो इसी रीज़न से बैठा होता है क्योंकि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो बहुत लेंथी हैं और बच्चा उसको छोड़ देता है। पर अगर बच्चा उसको विद टाइम कर ले, आज अगर आप पढ़ना स्टार्ट करोगे तो मेरे ख्याल से आने वाले एक दो महीने में ये टॉपिक आपका कवर हो सकता है, लेकिन वो तब होगा जब आप आज पढ़ना स्टार्ट करोगे। फिलहाल आप एक रिव्यू, एक ओवरव्यू लेके चले जाओ VLW के Exam के लिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हर बार दो तीन क्वेश्चन आते हैं from the topic art and culture of India. So इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना? झारखंड बना, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट फिर से आपको डांस फेस्टिवल में से क्वेश्चन आया है, इंडिया के फेस्टिवल में से, मतलब art and culture of India में से फिर से क्वेश्चन आया है, VLW में भी आ सकता है, ठीक है। क्वेश्चन है कि क्वेश्चन है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ का फेस्टिवल है या फिर कहाँ पे बिलोंग करता है। इसका आंसर है नागालैंड। इसका आंसर है नागालैंड। हॉर्नबिल फेस्टिवल की अगर मैं बात करूं तो नागालैंड एक ज़्यादातर एक ट्राइबल एरिया माना जाता है और हमेशा एक स्टेट ये चाहती है कि उसके पास कोई अच्छा सा टूरिस्ट डेस्टिनेशन हो या कोई टूरिस्ट स्पॉट हो जहाँ पे लोग आएँ। देखो टूरिस्ट स्पॉट होने का फ़ायदा क्या है, जैसे जम्मू कश्मीर में गुलमर्ग है, पहलगाम है, घूमने के इलाके जम्मू में सनासर है, पत्नी टॉप है, पुंछ में इलाके हैं घूमने के, कश्मीर में हर डिवीजन में है, तो मतलब वो एक वर्ल्ड फेमस टूरिस्ट स्पॉट्स हैं। टूरिस्ट स्पॉट का मतलब है कि वेकेशंस में कुछ लोग आपके इस टूरिस्ट स्पॉट में अपनी छुट्टियां बिताना चाहेंगे। अगर कोई भी आपकी स्टेट में टूरिस्ट स्पॉट में विजिट करता है तो आपकी स्टेट की इकोनॉमी ऊपर जाती है, क्योंकि आपकी स्टेट में विजिट करेगा तो मान लो कोई बंदा आया आपकी स्टेट में विजिट करने के लिए टूरिस्ट स्पॉट में, तो वो जब टूरिस्ट स्पॉट में जाएगा, विजिट करेगा, वहाँ की टिकट होगी जो सरकार को जिसका पैसा जाएगा, फिर वहाँ पे वो मैगी खाएगा, मोमोज खाएगा, तो साथ वाले जितने भी शॉपकीपर्स होंगे उनको पैसा मिलेगा, जो ड्राइवर उसको लेके आए उसको पैसा मिलेगा, जो गाइड उसको लेके आए उसको पैसा मिलेगा, जिस गाड़ी में वो आया है उसका पेट्रोल जो लगा वो हमारी स्टेट से लगा, या जो उस गाड़ी का जो ड्राइवर होगा उसको पैसा मिलेगा। फिर वो स्टेट एक्सप्लोर होगी, उसको देख के और भी लोग आएंगे, फेमस होगी और फेमस होगी, और लोग आएंगे, जितने लोग आएंगे उतनी वो पैसा अपने साथ लेके आएंगे, और पर्टिकुलरली जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन वाली स्टेट है उसकी इकोनॉमी ऊपर जाएगी।
तो टूरिस्ट डेस्टिनेशन होने का एक बड़ा, बहुत बड़ा फायदा है। कई स्टेट्स हमारे पास इंडिया में ऐसे हैं जिसमें नेचुरल टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, जैसे जम्मू कश्मीर है, पंजाब है, हिमाचल है, केरला वाली साइड है। लेकिन कुछ स्टेट्स ऐसी भी हैं जिसमें नेचुरल टूरिस्ट डेस्टिनेशंस नहीं है, पर वो स्टेट चाहती हैं कि हमारे पास लोग आएँ, हमें विजिट करें, सो that हम भी क्या करें, इकोनॉमी हमारी भी ऊपर जाए बिकॉज ऑफ टूरिस्ट या because of the influx of tourist into one state. अब वो होता कैसे है, देखो मैं आपके साथ ये स्टोरी इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा ये हॉर्नबिल से मुझे याद आया। जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये सन 2000 में इंट्रोड्यूस किया गया था नागालैंड के अंदर। अब नागालैंड के अंदर जो लोग हैं या जो कल्चर है उन लोगों का, सुपीरियर कल्चर है मैं मानता हूँ, ट्राइबल कल्चर है मैं मानता हूँ, लेकिन वो कल्चर थोड़ा ऐसा कल्चर है जिससे हम वाकिफ नहीं है। तो अगर मान लो मुझे छुट्टी देंगे, मुझे Wings वाले छुट्टी देंगे, बोलेंगे तंजोत जा 10 दिन के लिए घूम फिर के आ जा कहीं पे, तो मेरी लीस्ट डेस्टिनेशन चॉइस होगी नागालैंड। क्यों? क्योंकि वहाँ का कल्चर मेरे लिए सपोर्टिव कल्चर नहीं है, मैं वहाँ से डरूंगा, घबराऊंगा या किसी अलग सी यूनिक सी स्टेट में जाना मैं पसंद नहीं करूंगा। शायद मैं गोवा चला जाऊं, शायद मैं मुंबई चला जाऊं, शायद मैं कश्मीर चला जाऊं घूमने, पर मेरा लीस्ट चॉइस डेस्टिनेशन की होगी नागालैंड। तो नागालैंड ने सन 2000 में क्या किया, टूरिस्ट इन्फ्लक्स को बढ़ाने के लिए हॉर्नबिल फेस्टिवल को इंट्रोड्यूस किया, जो यहाँ का सबसे मेन फेस्टिवल है, सबसे मेन फेस्टिवल है हॉर्नबिल। अब आप सोचोगे कोई हॉर्नबिल किसी हॉर्नबिल के नाम से इसलिए फेमस हुआ, नहीं, ये नाम अपने आप में एक अलग विशेषता रखता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल में क्या किया जाता है, लॉन्ग जंप करवा रहे हैं, रेस करवा रहे हैं, चिली ईटिंग कंपटीशन करवा रहे हैं, पॉर्क ईटिंग कंपटीशन करवा रहे हैं, टग ऑफ वार करवा रहे हैं, कुछ ऐसे एथलेटिक्स या फिर लॉन्ग जंप हाई जंप करवा रहे हैं, कुछ इस तरह के मिक्स फेस्टिवल्स को या मिक्स स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस करते हैं वो उस कल्चर में और लोगों को इनवाइट करते हैं कि वो पार्टिसिपेट करें और इंजॉय करें। तो हॉर्नबिल एक ऐसा फेस्टिवल है जिसमें आम स्पोर्ट्स को, आम गेम्स को, जो कॉमन गेम्स होते हैं उसको इंट्रोड्यूस किया गया, कुछ ईटिंग कॉम्पिटिशन्स रखे हैं, वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट डिशेस बना के भी खिलाई जाती हैं जो उनकी फेमस डिशेस हैं ट्राइबल लोगों की, जिससे क्या होता है कि उन लोगों की ट्राइबल या कल्चर जागरूकता हमारे इंडिया में फैलती है। तो उसकी कल्चर और जागरूक कल्चरल जागरूकता को फैलाने के लिए जो नागालैंड ने डांस ईजाद किया, सॉरी फेस्टिवल ईजाद किया, उस फेस्टिवल का नाम है हॉर्नबिल फेस्टिवल और ये one of the famous festival है नागालैंड का और 2000 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। और क्या क्या रीजन है इसको इंट्रोड्यूस करने के मैंने बता दिया, और क्यों एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन या फिर फेस्टिवल इंपॉर्टेंट होता है एक स्टेट के लिए वो भी मैंने आपको बता दिया। So the answer is Hornbill belongs to obviously option B, that is Nagaland. चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट इज रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, जो जम्मू कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है। रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट मतलब जब जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज किया गया, दैट इज जम्मू कश्मीर से लद्दाख को अलग किया गया, दोनों को यूटी बनाया गया, स्टेटहुड ले लिया गया। तो ये सब जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का पार्ट है, ये सिंपल क्वेश्चन है, स्टेट क्वेश्चन, दैट इज आपको नॉलेज से पता होना चाहिए कि बताओ इन चार ऑप्शंस में से Consider it 103। इन चार ऑप्शंस में से बताओ कि कौन सा रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है, मतलब कितने शेड्यूल, कितने पार्ट्स या फिर कितनी सेक्शंस हैं उसमें। डायरेक्ट क्वेश्चन है ये, रट्टे वाला क्वेश्चन, आपको ये आना चाहिए, डायरेक्टली याद होना चाहिए। Answer is D option, 103 sections, 14 parts and 5 schedules. ठीक, तो ये ऐसे ही 103, 104, 105 या 14, 12, 13 में आपको कंफ्यूज करने के लिए ये कुछ मार्किंग्स लिख दी हैं। आपको याद रखना है कि 103 सेक्शंस हैं, 14 पार्ट्स हैं और 5 शेड्यूल्स हैं हमारे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में। इसकी डेट कब आया, कैसे आया, ये भी आपको जरूर पढ़ के जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Next question is question number 20। अब क्वेश्चन नंबर 20, ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको VLW की सीरीज में आए हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कौन सा, ये तो एक है उसमें, तो बाकी भी जो आए हैं मैं, मैं तो सारे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आपको तो समझ आ जाएगी वो कैसे उस पर क्या आंसर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्रॉप्स ऑफ इंडिया में से आया, मतलब क्रॉप्स जम्मू कश्मीर का अलग है, इंडिया का अलग है। ये इंडियन क्रॉप का क्वेश्चन है, that is a crop with temperature requirement of 21 से 27 डिग्री सेल्सियस। अगर मैंने क्रॉप्स चैप्टर पढ़ा है तो मुझे पता है मेज का यही टेम्परेचर है, मुझे पता है कॉटन का यही टेम्परेचर है, पर मेरा ऑप्शन दो, दो तो हो नहीं सकते। मान लो इसमें कॉटन भी एक ऑप्शन है, ठीक है, जूट का भी लगभग टेम्परेचर सेम है, तो मतलब कि कुछ कुछ टेम्परेचर के हिसाब से मैं अंदाजा लगाऊंगा कि मेरे इन में से कुछ आंसर्स बनने चाहिए। लेकिन इसीलिए उसने कंफ्यूजन दूर करने के लिए आगे भी चीजें बताई हैं, that is needs old alluvial soil और states like Karnataka and Maharashtra produce it on large scale. अब इसमें भी कंफ्यूजन हो सकती है कि एक दो स्टेट्स, जो दो स्टेट्स नहीं है, इन स्टेट्स में, ये जो कर्नाटका और महाराष्ट्र ये मेज में तो ऑब्वियसली ऊपर हैं, पर अगर आपको अगर नहीं पता कि क्या ये जूट में ऊपर है या नहीं, कॉटन में ऊपर है या नहीं, तो आप फंस सकते हो। इसलिए आगे एक और चीज दी गई है कि USA leads in production in the world. USA इसकी प्रोडक्शन में लीड करता है, मतलब कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा यूएसए इस क्रॉप को उगाता है या खाता है। आंसर इज मेज, वहां से आंसर मेज बनता है। इंडिया मेज की प्रोडक्शन में सेवंथ नंबर पे था, रिसेंटली इंडिया ने सिक्स्थ रैंक ले लिया। रिसेंटली एक मेज को लेके कोई वो भी हुई थी, आ, मेरे ख्याल से समिट हुई थी, जिसमें ये पता चला कि सिक्स्थ रैंक है इंडिया का मेज में, इससे पहले सेवन था और वर्ल्ड में नंबर वन में यूएसए है। तो इसका आंसर फिर काटते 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 सबको मेज बना। देखो अब कॉफी जो है नो डाउट कर्नाटका में या महाराष्ट्र में पाई जाती है, महाराष्ट्र के लोअर एरियाज में और कर्नाटका में बाबा बुड्ढन शाह हिल्स में कॉफी पाई जाती है, अरेबिका कॉफी पाई जाती है। इंडिया की कॉफी और वर्ल्ड की कॉफी में ये फर्क है कि ब्राजील में सबसे प्यारी सबसे अच्छी कॉफी पाई जाती है, मतलब वो कॉफी पीने में, एनर्जी में और उसकी जो क्वालिटीज हैं, एनरिचमेंट है, उसमें वो सबसे ऊपर है वर्ल्ड में। और इंडिया की जो कॉफी है वो अरेबिका में सबसे ऊपर है, मतलब फ्लेवर में उसका जो एहसास है, जो उसकी सुगंध है, उसमें सबसे ऊपर है। वैसे ही ब्राजील अपने टेस्ट में या फिर अपनी एनरिचमेंट में सबसे ऊपर है। सो इंडिया में जो कॉफ़ी पाई जाती है, खासकर बाबा बुड्ढन शाह हिल्स में, हमारे वेस्टर्न घाट्स में वो मिलता है, बाबा बुड्ढन शाह हिल्स, यहाँ पे कॉफ़ी जो इंडिया में पाई जाती है वो अरेबिका में बड़ी अरेबिका कॉफ़ी का नाम है, वो अपने फ्लेवर में, अपनी स्मेल में सबसे अच्छी मानी जाती है। तो ये बात है कॉफ़ी की। सो कॉफ़ी कर्नाटका महाराष्ट्र में तो पाई जा सकती है, पर उसकी टेम्परेचर रिक्वायरमेंट ये नहीं है और यूएसए की बजाय ब्राज़ील उसमें लीड कर रहा है, तो कॉफ़ी मैं काट दूँगा। ठीक है, वीट आपको पता है एक वीट एक राबी क्रॉप है, तो राबी क्रॉप जो होती है उसका जो जो राबी क्रॉप वीट है इसका जो टेम्परेचर रिक्वायरमेंट है ये ऑब्वियसली कम होगा, क्योंकि राबी क्रॉप्स तो सर्दियों में लगाई जाती हैं, और अगर राबी क्रॉप्स सर्दियों में लगाई जाती हैं तो इसका मतलब ऑब्वियसली 10 से 15 से 20 भी अगर मान लूँ मैं तो 10 से 15 से 20 इसका टेम्परेचर होगा इसको खिलने खिलने के लिए या ग्रो करने के लिए। पर ये टेम्परेचर तो 21 से 27 दिया हुआ है, तो मैं वीट भी अपने ऑप्शन से निकाल सकता हूँ, वैसे ही जूट भी निकाल सकता हूँ। तो आप देख रहे हो कैसे मैं ऑप्शंस को एलिमिनेट कर रहा हूँ कि मेरे को ये नॉलेज है कि वीट एक खरीफ क्रॉप है, खरीफ क्रॉप को सर्दियों में लगाया जाता है, सर्दियों में लगाया जाता है मतलब नवंबर दिसंबर, मिड नवंबर दिसंबर में अगर लगाया जाता है तो ऑब्वियसली तब टेम्परेचर कम होता है। जैसे आजकल का टेम्परेचर है कुछ 20 से लेके 15 तक, नीचे वाला 11 से लेके ऊपर वाला 20 तक या 22 लगा लो, पर 21 से 27 तो नहीं हो सकता। तो इसलिए मैं वीट को ईजिली एलिमिनेट कर सकता हूँ, वैसे कॉफी को एलिमिनेट कर सकता हूँ, तो मैं एलिमिनेशन से ईजिली अपना आंसर बोल सकता हूँ मेज। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं पता पर आपको क्रॉप्स का कंसेप्ट पता है कि कौन सी क्रॉप कब लगाई जाती है, रबी क्या होता है, खरीफ क्या होता है, ज़ैद क्या होता है, तो आप इजीली इसके आंसर्स दे सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, बस आपको थोड़ी सी अप्रोच लगानी है, सोचना है अपने दिमाग में क्या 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 कैसे कैसे हो सकता है। अपनी नॉलेज को जो आपने जितना पढ़ा पढ़ पढ़ रखा हुआ है, दस दस कॉपियां लिख के भर दी हुई हैं, उनको आप थोड़ा समेटना है और उस नॉलेज को यूज करना है क्वेश्चन निकालने के लिए। कोई भी ऐसे क्वेश्चन कभी पेपर में नहीं आता है जो डायरेक्टली आपने पढ़े हो, बड़ा रेयर है आजकल, 20-25 क्वेश्चन ऐसे आ जाएँगे सौ में से जो आपने सेम क्वेश्चन पढ़ा, सेम पेपर में आ गया, आपने टिक कर दिया। 75% क्वेश्चन ऐसे होते हैं, 25% तो वो होते हैं जो डायरेक्टली आ जाते हैं, 75 क्वेश्चन ऐसे होते हैं, परसेंट ऐसे होते हैं जिसमें से 25% तो आपको आते ही नहीं है, ठीक है, बिल्कुल नहीं आते हैं। पीछे बचे 50% जिसपे आप तुक्का लगाते हो। अब वो जो 50% का तुक्का लगाना है, अप्रोच लगानी है, उसमें आपको अपनी बड़ी कन्फाइंड नॉलेज को यूज करना है, बड़ा स्ट्रेटेजिकली स्ट्रेटिफाइडली उसको यूज कर, यूज करना है, और वही यूज करके हम ऐसे इसका आंसर निकाल सकते हैं, जैसे मैंने इसका आंसर आपको क्या बता दिया, दैट इज वीट।